हिंदुस्तान की आजादी से पहले घोड़ा बहुत ते दोड़ता था लेकिन घोड़े की काबलियत कुछ गधों के मालिकों को हजब नहीं हुई उन गधों के सभी मालिकों ने एक मिटिंग बुलाई कि ऐसा क्या किया जाए जो गधा घोड़े को हरा दे बहुत देर सोचने के बाद भी कोई उपाय नहीं निकला फिर बाद में गधे के मालिक ने की युक्ति सुझाई कि क्यों न हम सभी घोड़े के पैर में जंजीर बांदे इससे घोड़ा तेज नहीं भाग सकेगा और गधा जीत जाएगा यही हुआ आजादी के बाद भोड़े के पैर में जंजीर बांदे और गधे को जिता दिया यह जंजीर आज भी घोड़े के पाव में बनी हुई है और यह जंजीर है आरक्षन रूपी जंजीर लंबी रेश के तेज घोड़े को उसके अधिकार से वंचित करके गधे को आगे लाने क का नाम ही आरक्षण है और यह आरक्षण रूपी साथ योग प्रतिभाव को दिन प्रतिदिन दस रहा है अगर 90 प्रतिशत वाले चप्डासी और 40% वाले अधिकारी बनेंगे तो इस देश का भविश्य क्या होगा इस विश्य गुरु भारत का भविश्य क्या होगा अगर ऐसा ही होता रहा तो वो दिन दूर नहीं जब इस देश में गिरह युद्र का कारण आरक्षन बनेगा अगर आप भी जातिगत आरक च्छन मुक्त भारत हम सब को चाहिए जातिगत आरक्षन मुक्त भारत जैहिन जै भारत बंदे मातर हो